Hello friends, welcome back to my channel cook with Shalu. दोस्तों, होली रंगों का त्यौहार है और इस त्यौहार में गुजिया का एक अपना ही अलग महत्व है। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chocolate gujiya की रेसिपी, जिसके लिए हमें चाहिए थोड़े से Dry fruits. ये है अखरोट, बादाम, काजू, नारियल, सूखा नारियल यहाँ पे मैंने कद्दूकस किया हुआ है थोड़ा सा, और ये लिया है मैंने dessicated coconut, नारियल का बुरादा। ये है मैदा 200 ग्राम, 200 ग्राम के करीब खोया लिया है। ये है डार्क चॉकलेट जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है। कोई भी तरीके की चॉकलेट ले सकते हैं। थोड़ी सी देसी घी, पिसी हुई शक्कर, थोड़ी सी सूजी 2 चम्मच, और ये है Coco powder. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम फिलिंग तैयार करेंगे। एक पैन लेंगे, उसमें करीब आधा चम्मच हमने देसी घी डाला है और 2 चम्मच डाला है रवा, सूजी जिसको हम कहते हैं, महीन वाली सूजी यहाँ पे ली है। इसको अच्छे से भूनना है हमें। ये 2 छोटे चम्मच सूजी मैंने यूज़ किया है, इससे उसका फ्लेवर और अच्छा आता है। गुजिया आपकी बहुत टेस्टी बनेगी। और अब जब सूजी भुन जाएगी तो हम इसमें डालेंगे खोया। यहाँ पर 1 कटोरी खोया है। इसको भूनना है हमें बिल्कुल धीमी आंच पे। और जब आप खोया भूनेंगे तो देखेंगे पहले ये थोड़ा सा गीला होता है, इसको बराबर भूनते रहेंगे इस तरीके से। सूजी हमारी पहले भुनी हुई थी, तो इस तरीके से खोए के भूनेंगे और इसका कलर धीरे धीरे चेंज होएगा। अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे सारे Dry fruits जो भी आपने अपनी पसंद के लिए हैं। यहाँ पर मैंने अखरोट, बादाम, काजू, नारियल, ये सारा कुछ इसमें डालेंगे। और इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच या 2 चम्मच आप डालिए इसमें चॉकलेट जो आपने कद्दूकस की थी। चॉकलेट की मात्रा आप और बढ़ा सकते हैं, खोया आप कम कर दीजिए और चॉकलेट और बढ़ा दीजिए। तो यहाँ पर मैंने 2 बड़े चम्मच घिसा हुआ डार्क चॉकलेट लिया है। इन सभी को मिला के अच्छे से भूनना है और अब इस गैस को बंद कर देनी है। तो चलिए जब तक हमारा मिक्सचर ठंडा होता है आटा गूंद लेते हैं। यहाँ पर 200 ग्राम मैदा लिया है और उसमें करीब 2 बड़े चम्मच मैंने डाले हैं देसी घी और 1 बड़ा चम्मच डालूंगी Coco powder. इन सभी को मिक्स करिए अच्छे से और इसको हाथ से आप अच्छे से मैश करिए। दोस्तों, देसी घी की मात्रा इतनी होनी चाहिए कि आपका ये मिक्सचर अच्छे से मैश करने के बाद इस तरीके से जब आप इसको लें हाथ में तो ये लड्डू जैसा बंध जाए, यानी कि बाइंडिंग होना चाहिए। ये ये है आपका रेशियो देसी घी का। अगर आपका ये बंधता नहीं है तो आप थोड़ा देसी घी और मिला लीजिए। जब इस कंसिस्टेंसी का आपका ड्राई मिक्सचर हो जाए तब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे इस तरीके से। चलिए देखिए मिक्सचर भी ठंडा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी। चीनी की भी मात्रा आप अपने हिसाब से डालिए। यहाँ पर चॉकलेट भी मैंने यूज़ किया है तो चीनी कम डालना है। आप चाहें तो चॉकलेट ज़्यादा कर दीजिए और चीनी बिल्कुल कम करके आप डाल सकते हैं। ये आपके टेस्ट के ऊपर है कि आप कितना शक्कर यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए अब आटे से गोलियां बना लेते हैं और छोटी-छोटी पूड़ी बनाएंगे।
यहाँ पर मैं गोल शेप वाली गुजिया बना रही हूँ तो इस तरीके से दो पूड़ी बना लेंगे और बीच में अब हम मिक्सचर रखेंगे। साइड में थोड़ा सा सादा पानी लगा दीजिए और दूसरी पूड़ी उसके ऊपर रख के इसको सील कर दीजिए। इसके सारे तरफ साइड सील करके इसको आप कोई भी शेप दे सकते हैं। तो चलिए दूसरी गुजिया बनाते हैं। पूड़ी रख के उसके ऊपर फिलिंग रखिए, साइड साइड में पानी लगाइए और दूसरी पूड़ी रख के इसको चारों तरफ से सील कर दीजिए। इस तरीके से भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं। फोक से अच्छे से दबाइए ताकि गुजिया खुले नहीं और उसके बाद आप चाहे उसको मन चाहे डिज़ाइन दे सकते हैं। तो चलिए अब पैन चढ़ाते हैं, उसको उसमें ऑयल डालते हैं। कोई भी ऑयल जो इसमें आपको बनाना है, यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। और तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें गुजिया डाल के हम इसको तलना शुरू करेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया ये गुजिया फूल गई है। और दोस्तों बच्चों की तो ये फेवरेट होगी, अगर इस बार आप बना के देखिए उनको बहुत पसंद आएगी। चॉकलेट वैसे उनको पसंद होता है और अगर गुजिया में भी चॉकलेट फ्लेवर उनको मिल जाए तो क्या कहने। तो इस बार आप थोड़ा सा अलग कुछ बनाइए और chocolate gujiya बनाइए और ये रेसिपी मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। और दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो like share and subscribe to my channel. और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस होली पे आप लोग chocolate gujiya बना के बच्चों का दिल जीतेंगे और बड़ों का भी। तो खुद खाइए, सबको खिलाइए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching. Happy Holi to all of you.